हम पहला पतरस उसका अध्याय एक से हम प्रभु का वचन आज सीखेंगे और हम इस पूरी किताब को हम सीखेंगे। तो पतरस जब लिखता है, बहुत ही प्रैक्टिकल तरीके से लिखता है, बहुत ज़्यादा बहुत बड़े शब्दों का इस्तेमाल नहीं करता, बहुत ही साधारण व्यक्ति है, ज़मीन से जुड़ा हुआ व्यक्ति है, हमारे जैसा एक साधारण व्यक्ति उस इस पत्री का लेखक है। तो पतरस इसका लेखक है और लगभग 65 पैंसठ एडी में प्रभु यीशु मसीह के स्वर्गारोहण के पैंसठ साल के बाद में उसने इस पत्री को लिखा। और ऐसा माना जाता है कि जब इस पत्री को वो लिख रहे थे तो वो रोम के आ, अंदर थे और सम्राट नीरो का शासन उस समय था। जिस समय पतरस पौलुस की मृत्यु हुई उसी समय पर पतरस की भी मृत्यु हुई। तो उस समय के अंदर पतरस ने इस पत्र को लिखा। लेकिन पतरस किन को लिखता है? पतरस उन अन्य जाति मसीही लोगों को लिखता है जो कभी रोम में रहा करते थे, लेकिन अभी वो इधर उधर बिखरे हुए हैं। रोमी प्रांत के एरिया में इधर उधर वो तितर बितर होकर रहते हैं। इन जगहों का नाम यहाँ पर आया है, आइए पढ़ते हैं। यीशु मसीह के प्रेरित पतरस की ओर से तुम परदेशियों के नाम जो पुंतुस, गलातिया, कप्पदूकिया, एशिया और बिथुनिया में तितर बितर होकर रह रहे हो और पिता परमेश्वर के पूर्व ज्ञान के अनुसार तथा आत्मा के पवित्र करने के द्वारा यीशु मसीह की आज्ञा पालन करने के लिए चुने गए हो। हालेलुया। तो ये जो जगह के नाम आए हैं ये रोमी प्रांत की जगह थी और इस समय पर उसको तुर्की कहा जाता है। तुर्किस्तान में ये सारी जगह पड़ती हैं वर्तमान में। तो ऐसे लोगों को लिखता है जो अन्य जाति मसीही लोग थे। और कुछ लोग कहते हैं कि इन्होंने प्रभु यीशु मसीह को तब जाना जब पतरस पेंतेकुस्त के दिन पवित्र आत्मा से भरकर जब उसने प्रचार किया यरूशलेम के अंदर, और यरूशलेम के अंदर बहुत सारे यहूदी और अन्य जाति लोग आए हुए थे क्योंकि वो फसह का पर्व का समय था, फसह मनाने के लिए आए हुए थे। और वहाँ पे लिखा है प्रेरितों की किताब में कि वो अन्य अन्य भाषा में जब प्रभु की स्तुति कर रहे थे, लोगों ने सुना और पतरस ने उसके बाद प्रचार किया। उस प्रचार के द्वारा इन लोगों ने प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास किया था। और इस समय ये लोग तितर बितर होकर क्यों रह रहे हैं, इसका कारण ये है क्योंकि इनको सताया जा रहा था। ये बहुत ज़्यादा दुख में से होकर गुजर रहे थे, बहुत ज़्यादा विकट परिस्थिति में से होकर ये गुजर रहे थे। सम्राट नीरो के द्वारा इनके ऊपर एक गलत इल्जाम लगाया गया और रोम के लोगों के द्वारा इन्हें सताया जाने लगा। सम्राट नीरो ने एक योजना बनाई थी कि रोम को मुझे एक नए सिरे से बनाना है।
रोम को मुझे एक नए सिरे से बिल्ड करना है, ये सारा सब कुछ तोड़ के नाश करके मुझे एक नया रोम बनाना है। तो इस वजह से उसने क्या किया, रोम के अंदर आग लगवा दी। और जब लोगों को पता चला कि ये नीरो ने ये करवाया है तो लोगों ने उसके ऊपर चढ़ाई कर दी। लेकिन नीरो ने बचने के लिए ये इल्ज़ाम मसीही लोगों के ऊपर डाल दिया। और जब ये इल्ज़ाम मसीही लोगों के ऊपर आ गया तो उनके साथ में सताव होने लगा, उनको मारा पीटा जाने लगा और बहुत ज़्यादा उनके साथ अत्याचार किया जाने लगा। इस वजह से ये लोग उधर से निकलकर अलग-अलग जगहों में जाकर ये लोग रहने लगे थे। पतरस उनको लिखता है इस कठिन परिस्थिति के मध्य उन्हें किस प्रकार मजबूती के साथ में अपने विश्वास में खड़े रहना है, किस प्रकार इस दुख का सामना उसे करना है, इस पत्र को लिखने के द्वारा इन बातों को वो आ, मसीही लोगों को सिखाता है। हालेलुया। ताकि मसीही लोग जो सताव से होकर जा रहे थे, जो दुख से होकर जा रहे थे, वो क्या पाए, हिम्मत पाए, प्रोत्साहन पाए। इस इस कारण से, इस विषय के साथ में पतरस इस पत्र को लिखकर इन लोगों के पास में भेजता है। इस पत्री का विषय, अगर आप पूरी पत्री पढ़ोगे, पूरी किताब पढ़ोगे, तो इसका विषय जो है वो है दुखों के मध्य आशा या फिर परदेशियों के लिए आशा। ये विषय हम पूरी किताब के अंदर हम देखते हैं। हर एक अध्याय से होकर जब गुजरेंगे हम देखेंगे कि पतरस बार-बार दुख के बारे में, लोगों के दुख के बारे में वो बातचीत करता है। हालेलुया। और इतना ही नहीं लिखा, उसने ये भी लिखा कि ये जो दुख है, ये पीड़ा है, ये संघर्ष है, इससे निपटा कैसे जाए, इससे बाहर कैसे निकला जाए, इस प्रकार की बातों को लिखकर कैसे निकला जाए वो इस पत्र के अंदर लिखकर भेजता है। हालेलुया। और सरकार के विषय में भी लिखता है कि अगर विरोधी लोग हमारे हमारे चारों ओर विरोधी लोग हैं, उनसे हम कैसे निपटे, हमारे परिवार के अंदर विकट परिस्थितियां हैं, आपसी झगड़े हैं, पति पत्नी के झगड़े हैं, कैसे उनसे निपटा जाए, जीवन की चिंताओं से कैसे निपटा जाए, इनसे कैसे बाहर निकला जाए, इन सब बातों को पतरस यहाँ पर लिखता है। इन सब बातों को सिखाने के लिए, बाहर निकलने के लिए पतरस इस पत्र को लिखता है। हालेलुया। और ये दुख, ये पीड़ा, ये समस्या हम सबके जीवनों में भी आती है कि नहीं? कोई ऐसा है यहाँ पर जिसके जीवन में कोई दुख ना हो? अच्छा, ऐसे लोग हैं, चलो प्रभु का धन्यवाद, ताली बनती है इनके लिए। <laughs> हम आ, हम में से ज़्यादातर लोग प्रतिदिन किसी न किसी प्रकार के दुख से होकर हम गुजरते हैं। पारिवारिक दुख, गरीबी का दुख, आत्मिक रीति से हम दुख को सहते हैं, लोग हमारे ऊपर ताना मारते हैं।
अलग-अलग तरीके से दुखों को हम देखते हैं। शारीरिक दुख, बीमारी के कारण आने वाला दुख, विभिन्न प्रकार का दुख हमारे चारों ओर रहता है। तो हम दुख में से होकर गुजरते हैं और ये तब तक रहेगा जब तक हम इस धरती के ऊपर हैं। ये खत्म नहीं होने वाला, ये खत्म नहीं होने वाला। पतरस ये लिखता है कि दुख रहेगा, लेकिन इसका सामना कैसे हम कर सकते हैं, दुख के मध्य भी हम प्रभु में कैसे बने रह, रह सकते हैं। पतरस यहाँ पर ये नहीं लिख रहा कि तुम्हारी ज़िंदगी से दुख कैसे जाए, कैसे दुख खत्म होगा, दुख खत्म होने के विषय में नहीं लिखता है। तो दुख जो है, पीड़ा जो है, समस्या है, वो हमेशा रहेंगी, हमारे चारों ओर मंडराती रहेंगी, हम उनमें से गुजरते रहेंगे। लेकिन पतरस आज हमें सिखाता है कि इनके मध्य से हमें कैसे गुजरना है। हालेलुया, कैसे गुजरना है। तो सबसे पहले जब पतरस इन आप शुरुआत करता है इस पत्र की, वो देखिए किस प्रकार लिखता है। यीशु मसीह के प्रेरित पतरस की ओर से तुम परदेशियों के नाम जो पुंतुस, गलातिया, कप्पदुकिया, एशिया और बिथुनिया में तितर बितर होकर रह रहे हो और पिता परमेश्वर के पूर्व ज्ञान के अनुसार तथा आत्मा के पवित्र करने के द्वारा यीशु मसीह की आज्ञा पालन करने और उसके लहू से छिड़के जाने के लिए चुने गए हो। हालेलुया। इस दोबारा ध्यान से देखिए, आप क्या आप देख सकते हैं कि उसका फोकस किस चीज के ऊपर है? लोगों की परिस्थिति क्या है, लोग किसमें से होके गुजर रहे हैं? दुख में है, पीड़ा में है, लोगों के द्वारा सताया जा रहा है, हालातों के द्वारा सताया जा रहा है। एक ऐसी जगह पे है जहां पर वो परदेसी होके रह रहे हैं, उनका अपना घर नहीं है, वो बेगानी जमीन पर जाकर रह रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा पीड़ा में वो हैं। लेकिन पतरस उनको सबसे पहले किस ओर उनका ध्यान आकर्षित करता है, जो आज का हमारा विषय है भी है। पतरस उनको बताता है कि मसीह में हमारी पहचान क्या है, हम मसीह में कौन हैं। हालेलुया। हम मसीह में कौन हैं, मसीह में हमारी पहचान क्या है, मसीह में हमारा स्थान क्या है। हालेलुया। इस विषय की ओर पतरस इन लोगों के का ध्यान आकर्षित करता है, उन लोगों का जो दुख, पीड़ा, परेशानी से होकर, सताव से होकर गुजर रहे हैं, उनको बता रहा है कि देखो मसीह में तुम्हारी पहचान क्या है। हालेलुया। मैंने कहा कि दुख में से होकर हम भी गुजरते हैं, आज हमें भी देखना है कि मसीह में हमारी पहचान क्या है। हालेलुया।
इस बात को वो सिखाता है। और देखिए पहले एक, एक का एक में किस प्रकार लिखा है, यीशु मसीह के प्रेरित पतरस की ओर से तुम परदेशियों के नाम जो पुंतुस, गलातिया, कप्पदुकिया, एशिया, बितु-, बिथुनिया में तितर-बितर होकर रह रहे हो और पिता परमेश्वर के पूर्व ज्ञान के अनुसार तथा आत्मा के पवित्र करने के द्वारा यीशु मसीह की आज्ञा पालन करने के लिए चुने गए हो। हालेलुया। और उसके लहू से छिड़के जाने के लिए तुम लोग चुने गए हो। पतरस उनको ये नहीं कह रहा है कि ओ मुझे पता चला कि आप लोग दुख से होके जा रहे हो, आप पीड़ा से होकर जा रहे हो, मुझे पता चला, मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ, मैं आप लोगों के लिए प्रार्थना करूंगा, ऐसा कुछ भी नहीं लिख रहा है वो। वो डायरेक्ट उनको इस विषय पर लेकर आता है कि भाई तुम्हारे जीवनों में संघर्ष है, दुख है, पीड़ा है, सब है, ठीक है, लेकिन ये देखो कि तुम मसीह में कौन हो। इस विषय की ओर सीधा सीधा वो उनको लेकर आता है। मसीह में हमारी पहचान क्या है, इस विषय की ओर पतरस उनको लेकर जाता है और आज हमें भी वो इसी विषय की ओर लेके जाना चाहता है। क्यों पता करना जरूरी है कि हमारी पहचान क्या है? जब हमें पता चलता कि हमारी पहचान क्या है तो क्या होगा? जब आप जान जाएंगे कि मसीह में हमारी पहचान क्या है, प्रभु यीशु मसीह ने हमें क्या पहचान दी है, जब आपको पता चलेगा तो आपका इससे क्या फायदा होगा। क्यों जरूरी है अपनी पहचान को जानना मसीह में? हालेलुया। जब हम अपनी पहचान को हम जानते हैं मसीह में तो हमें सुरक्षा का आश्वासन मिलता है। हम अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं। जब हम मसीह में हमारी पहचान हमें पता चलती है कि मैं सुरक्षित हूं, मैं मसीह में सुरक्षित हूं, हमें मसीह की सुरक्षा का आश्वासन हमें मिलता है। हालेलुया। जब हमें पता चलता है कि हमारी पहचान क्या है, हमें साहस, हमें हिम्मत मिलती है, हमें पावर, हमें ताकत मिलती है। जब हमें पता चलता है कि हम मसीह में कौन हैं। हालेलुया। जब हमें पता चलता है कि हमारी पहचान मसीह में क्या है, तब हमें अपने जीवन का उद्देश्य हमें पता चलता है कि हमारे जीवन का उद्देश्य क्या है, मेरे जीवन का उद्देश्य क्या है, मेरे जीवन से परमेश्वर चाहता क्या है। जब हमें पता चलता है कि मसीह में हमारी पहचान क्या है, तब हमें ये पता चल जाता है, हम ये सीख जाते हैं कि हमें इस दुनिया के अंदर जीना कैसे है, इस पाप भरे संसार के अंदर हमें जीना कैसे है। जब हम, हमें पता चलता है, जब हमारी पहचान को हम मसीह में देखते हैं। हालेलुया। हमें किन चीजों से अपने आप को अलग करना है, किन चीजों से हमें दूर होना है, हमें पता चलता है जब हम अपनी पहचान को मसीह में जान लेते हैं कि मैं मसीह में कौन हूं।
हालेलुया। हमें पता चलता है कि हमें क्या करना है, क्या नहीं करना। हमें पता चलता है कि मैं सही हूँ या गलत हूँ। हमें पता चलता है कि मैं कहाँ पर गलत हूँ, मैं कहाँ पर गिरा हुआ हूँ। हमें पता चलता है जब हमें मसीह में हमारी पहचान को हम जान लेते हैं। हालेलुया। अगर हमें, हमें हमारी पहचान पता नहीं है मसीह में, तो हम इन सब चीज़ों को नहीं जान सकते। हमें अगर इन बातों को जानना है तो हमें अपनी पहचान को देखना है, मसीह में मैं कौन हूँ, मैं सच में मैं, मैं क्या हूँ, मैं कौन हूँ। आप एक साधारण व्यक्ति नहीं हैं। आगे हम वचन में देखेंगे। हालेलुया। एक उदाहरण है, बहुत फनी सा है। एक बार ही क्या हुआ, शिकारियों ने एक शेर को और शेरनी को पकड़ लिया, उनका शिकार कर लिया। ठीक है, उनको पकड़ के वो लोग ले गए। और उनका एक छोटा सा बच्चा था, बहुत छोटा सा, बहुत छोटा सा बच्चा था। बच्चे नादान होते हैं, नाजुक होते हैं, बहुत छोटा सा बच्चा था। अब उसके माँ बाप को तो उठा लेके गए, लेकिन अभी वो इधर उधर भटक रहा है, रो रहा है, इधर उधर जा रहा है। तभी उसकी, उसके ऊपर एक बकरी की नज़र पड़ती है। किसकी? ठीक है, बकरी की नज़र पड़ती है। तो फिर क्या होता है, वो बकरी इसको लेकर जाती है और इस अपने बच्चों के साथ में इस शेर के बच्चे का पालन पोषण भी करती है। फिर क्या होता है, ये धीरे धीरे बड़ा होता है, बकरी के बच्चों के साथ में खेलता कूदता हुआ, बकरी का दूध पीता हुआ ये बच्चा बड़ा हो जाता है। और ये अपने आप को समझने लगता है कि मैं भी बकरी का बच्चा ही, मैं भी एक बकरी ही हूँ, ऐसे ही वो समझने लगता है। आप लोगों ने स्कूल में पढ़ी होगी कभी ना कभी, किस किस ने पढ़ी है? हाँ पढ़ी है, अच्छी बात है, तो और अच्छा है। तो उसको लगा कि मैं भी बकरी ही हूँ, मैं भी बकरी प्रजाति का ही जानवर हूँ। उसको नहीं पता कि वो बकरी नहीं है, लेकिन उसने दूध बकरी का पिया है, रहा बकरी के साथ में है, खेला कूदा बकरी के बच्चों के साथ में, तो उसको लगा कि मैं बकरी ही हूँ। दूसरे उसको बोलते, भाई तू बकरी नहीं है, तुम तो शेर है, तू तो राजा है जंगल का। तो उसको यकीन नहीं हो रहा, क्योंकि उसको तो बचपन से उनके बकरियों के साथ में रहा है, वो नहीं मानता किसी की भी। एक दिन क्या हुआ, वो मतलब बड़ा हो गया, उसके बावजूद भी वो उनके साथ में घूमता फिरता था और बकरी को अपनी माँ के जैसे देखता था। बड़ा हो गया और एक दिन वो पानी पीने के लिए जाता है। कहाँ पे जा रहा है? कहानी सुनना अच्छा लगता होगा। तो पानी पीने के लिए जाता है और जैसे ही वो पानी पीने के लिए देखता है, मुंह आगे बढ़ाता है, तो उसे दिखता है कि भाई मैं तो सच में शेर हूं।
उसने अपना चेहरा नहीं देखा। उसने जिस दिन अपना चेहरा देखा तब उसको पता चला, अरे मैं कोई बकरी नहीं हूं, मैं तो शेर हूं, मैं तो जंगल का राजा हूं, मैं कोई छोटा मोटा जानवर नहीं हूं। उसने अपनी पहचान को पा लिया। और अब वो, क्योंकि उसने अपनी पहचान को पा लिया, अब वो बकरी के जैसे जंगल में नहीं रह रहा था, अब वो शेर के तरीके जंगल में रह रहा था। अब वो राजा के तरीके, राजा के रुतबे के साथ में जंगल में रह रहा है। क्यों? क्योंकि उसने अपनी पहचान को पा लिया, उसने जान लिया कि वो कौन है। पतरस आज हमें आईना दिखाना चाहता है, इस बाइबल के द्वारा हमें वो बताना चाहता है कि आपकी पहचान क्या है, हमारी पहचान क्या है। हम वो नहीं हैं जो हम अपने आप को समझते हैं, हमारी पहचान कुछ अलग है। तुम दुखों में हो, पीड़ाओं में, सब चीजें तुम लोग सह रहे हो, लेकिन तुम्हें पता है तुम लोग कौन हो, तुम्हारी पहचान क्या है। पहचान के विषय में वो बता रहा है। पहली बात जो हम, हम यहाँ पर सीखते हैं वो उनको बताता है, और आज हम भी जानते हैं, सीखते हैं, वो क्या है? पिता परमेश्वर के द्वारा हम चुने हुए हैं। जब आपको ये, ये सुनने को मिलता है, आपके अंदर कुछ होता है, पिता परमेश्वर इस जगत का सृष्टिकर्ता प्रभु, उसके द्वारा मैं चुना गया हूं। हालेलुया। किसी एक व्यक्ति के द्वारा नहीं, किसी और चीज के द्वारा नहीं, आप चुने गए हैं परमेश्वर पिता के द्वारा। हालेलुया। और देखिए कैसे चुना, पद दो में वो इस बात को क्लियर करता है। क्या लिखा है? और पिता परमेश्वर के पूर्व ज्ञान के अनुसार, कौन से ज्ञान के अनुसार? उसने हमें चुना है, पिता परमेश्वर ने हमें चुना है। कैसे चुना है? पूर्व ज्ञान के अनुसार। हालेलुया। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि परमेश्वर ने हमें तब ही चुन लिया था जब इस सृष्टि की रचना भी नहीं हुई थी। हालेलुया। पूर्व ज्ञान के अनुसार, पहले के ज्ञान के अनुसार, पुराने समय में ही जब इस सृष्टि की रचना भी नहीं हुई थी, जब ये सृष्टि अस्तित्व में भी नहीं आई थी, तब ही उसने हमें चुन लिया था। हालेलुया। आप एक बहुत बड़ी योजना का हिस्सा हैं। परमेश्वर ने आपको तब चुन लिया था जब आप पैदा भी नहीं हुए थे, आपके पिता भी पैदा नहीं हुए थे, आपके पूर्वज भी पैदा नहीं हुए थे। उस वक्त परमेश्वर पिता ने आपको चुन लिया था। हालेलुया। इस, ये सृष्टि अस्तित्व में नहीं आई थी, लेकिन उस समय भी परमेश्वर ने हमें चुना हुआ था। इस सृष्टि से पहले हमारी उत्पत्ति परमेश्वर के मन में हो चुकी थी। हालेलुया, हालेलुया। उसने हमें चुन लिया, परमेश्वर पिता ने हमें चुना है इस सृष्टि की रचना से भी पहले। इफिसियों के अंदर भी हम देखते हैं, उसने हमें संसार की सृष्टि से पहले उसने चुन लिया। हम चुने हुए लोग हैं, परमेश्वर के द्वारा चुने हुए लोग। ये क्या दिखाता है? पूर्व ज्ञान के अनुसार ये परमेश्वर के प्रेम को भी दिखाता है। हालेलुया। वो इस सृष्टि से उतना प्यार नहीं करता जितना प्यार वो आपसे और मुझसे, हम सबसे करता है। परमेश्वर के प्रेम को ये दिखाता है। हमारे प्रति परमेश्वर का प्रेम कितना अद्भुत है। हम चुने हुए हैं। हमारे जीवनों में संघर्ष हमेशा रहेगा, दुख पीड़ा हमेशा रहेगी, शैतान के तीर हमेशा हमारे ऊपर आएंगे, लेकिन वो हमारा कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे। याद रखिए, आप परमेश्वर पिता के द्वारा चुने गए हैं, परमेश्वर के द्वारा आपको चुन लिया गया है। हालेलुया। वो हमसे प्रेम करता है, उसने अनुग्रह दिया कि मसीह पर विश्वास करने के द्वारा हालेलुया उसके करीब आए। हम चुने हुए लोग हैं। जब दुख, संघर्ष, पीड़ा हमारे जीवनों में आती है, उसको इतना बड़ा ना बनाए। हालेलुया। उसका सामना करें दृढ़ता के साथ, इस पहचान के साथ कि परमेश्वर पिता ने मुझे चुना है। हालेलुया। ये दुख, ये संकट, ये पल भर का है, कुछ समय का है, ये खत्म हो जाएगा और उसके बाद हम एक अनंत काल के आनंद में प्रवेश करने वाले हैं। हालेलुया। दुख आए तब कहें, मेरा परमेश्वर मुझे जानता है, मेरा परमेश्वर मुझे पहचानता है, मेरा परमेश्वर ने मुझे चुना है। पूर्व ज्ञान के अनुसार पहले से ही। कितनी अद्भुत बात है। उत्पत्ति की किताब में हम देखते हैं परमेश्वर ने शब्दों के द्वारा इस सृष्टि की रचना की, लेकिन सोच के देखिए, जब उसने कहा ज्योति बन जा, जब उसने कहा सूरज बन जा, जब उसने कहा रात दिन में अंतर हो जा, जब उसने कहा पेड़ बन जा, उससे पहले उसने ये कहा था, हालेलुया, कि सोनू बन जा, निहाल बन जा, सिम्मी बन जा। उसने पहले अपने मन में हालेलुया हमारी उत्पत्ति हो चुकी थी। हालेलुया। इस सृष्टि से भी अद्भुत प्रेम वो हमसे करता है। कहिए, मेरा परमेश्वर मुझसे प्यार करता है। और क्या कहता है, दूसरी बात क्या सिखाता है? पूर्व ज्ञान के अनुसार तथा आत्मा के पवित्र करने के द्वारा। हालेलुया। किसके द्वारा? आत्मा के पवित्र करने के द्वारा यीशु मसीह की आज्ञा पालन करने, उसके लहू से छिड़के जाने के लिए चुने गए हैं। उसने हमें पवित्र आत्मा के द्वारा अलग किया है। पवित्र किए जाने का मतलब यहां पर है अलग करना, छांट लेना। हालेलुया। पवित्र आत्मा के द्वारा उसने हमें अलग किया है। इसका मतलब क्या है?
परमेश्वर की दृष्टि में हमारा चुनाव तो सृष्टि के पहले ही हो चुका था। हालेलुया। लेकिन इस चुनाव के प्रति आ, हमारी चेतना को जागृत करने के लिए परमेश्वर ने पवित्र आत्मा को हमारे जीवनों में भेजा, ताकि पवित्र आत्मा के छुए जाने से, उसके द्वारा पवित्र किए जाने से हम अंदर से और बाहर से बदल जाएं और परमेश्वर के प्रति हमारी समझ खुल जाए। हालेलुया। हम उसे जान पाए, हम अपने पापों के प्रति जागृत हो जाएं, हम मसीह के ज़रूरत के, मुझे प्रभु की ज़रूरत है, मैं पापी हूँ, मुझे मसीह की ज़रूरत है, क्योंकि वो ही मुझे उद्धार दे सकता है। इस बात का ज्ञान दिलाने के लिए उसने पवित्र आत्मा को भेजा था। हालेलुया। पहला कुरिन्थियों बारह तीन पढ़िए। इसलिए मैं तुम्हें बताए देता हूं कि परमेश्वर के आत्मा के द्वारा कोई भी मनुष्य ऐसा नहीं कहता कि यीशु शापित है, और न पवित्र आत्मा के बिना कोई यह कह सकता है कि यीशु प्रभु है। हालेलुया। आप यहां पर आए नहीं हो, लाए गए हो। ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है कि आप यहां पर हो। परमेश्वर ने आपको सृष्टि से पहले ही चुन लिया था और पवित्र आत्मा के द्वारा इस बात का ज्ञान उसने हमें दिया है। पवित्र आत्मा के बगैर कोई भी यीशु को प्रभु नहीं कह सकता। हम प्रभु की महिमा करते हैं, उसे अपना प्रभु करके अंगीकार करते हैं। इसका मतलब ये है कि उसने पवित्र आत्मा के द्वारा हमें अलग किया है। हालेलुया। पवित्र आत्मा के द्वारा उसने हमें अलग किया है। और पवित्र आत्मा का कार्य जब हमारे जीवनों में आया, पवित्र आत्मा ने हमें बदला, पवित्र आत्मा ने हमें आभास दिलाया कि हमें यीशु की ज़रूरत है, तब हम उस चुने जाने की योजना में पवित्र आत्मा के द्वारा लाए गए। हालेलुया। तो पवित्र आत्मा द्वारा हम अलग किए गए हैं, हम पवित्र किए गए हैं, ये हमारी पहचान है। हम अपने आप को कई बार बहुत ज़्यादा पीड़ित, दुखी, रोते रहते हैं ज़िंदगी में। हाय मेरे साथ ये क्या हो गया, मेरे ही साथ ये क्यों हो गया, ये क्या हो रहा है, मेरे ज़िंदगी में ये क्यों हो रहा है। हम दुखों के, दुखों को इतना बड़ा बना देते हैं, बहुत बड़ा, और यीशु मसीह को अपने जीवन में हम बहुत छोटा बना देते हैं। और इसलिए हम उन दुखों के मध्य कभी भी खड़े नहीं रह पाते, और उन, उस दबाव के कारण, उन, आ, समस्याओं के दबाव के कारण हम गिर जाते हैं। कई बार विश्वास में भटक जाते हैं कई बार।
लेकिन आपकी पहचान ये नहीं है कि आप पीड़ित हैं, दुखी हैं। आपकी पहचान ये है कि आप पिता परमेश्वर के द्वारा चुने हुए व्यक्ति हैं। हालेलुया। पवित्र आत्मा द्वारा आपको अलग किया गया है। और क्या तीसरी बात हमें क्या सिखाता है, ये पढ़ते हैं, मसीह की आज्ञा पालन और उसके लहू से छिड़के जाने के लिए चुने गए हो। Hallelujah, hallelujah. दूसरे ट्रांसलेशन में इस प्रकार लिखा है कि मसीह के लहू के छिड़के जाने के द्वारा तुम्हारे ऊपर मसीह का लहू छिड़का गया है, छिड़कने के द्वारा तुम्हें चुना गया है। हम यीशु के लहू से साफ किए गए हैं। प्रभु यीशु मसीह के लहू के द्वारा, उसके खून के द्वारा हम साफ किए गए हैं। उसने कुर्बानी दी है क्रूस के ऊपर हमारे लिए, अपनी देह को तुड़वाया है, उसने अपनी कुर्बानी दी है, अपना लहू बहाया है। उस क्रूस के लहू के द्वारा हम शुद्ध किए गए हैं, हम साफ किए गए हैं। ये हमारी पहचान है। हालेलुया, ये हमारी पहचान है। अक्सर कई नौजवानों में से इस, आ, बहुत ज़्यादा यूथ मीटिंग के बाद में वो अक्सर ऐसे बोलते हैं कि मुझे बहुत ज़्यादा गिल्टी फील होता है, मैंने ये क्यों किया, मैंने ये क्यों किया, बहुत ज़्यादा दबाव में वो आ जाते हैं। आप लोग सुनिए, प्रभु यीशु मसीह ने आपके लिए क्रूस के ऊपर अपना लहू बहाया है, उसने लहू से आपको साफ किया है। परमेश्वर आपको एक पापी की दृष्टि से नहीं देखता, परमेश्वर आपको एक शुद्ध, एक पवित्र किए हुए व्यक्ति के रूप में देखता है और वो आपको संत कहता है। पतरस की पत्री में हम आगे देखेंगे, वो कहता है कि तुम राजपदधारी याजकों का समाज हो। हालेलुया। ये हमारी पहचान है। हम यीशु के लहू के द्वारा साफ किए गए हैं। कोई भी पाप आपको मसीह से दूर नहीं कर सकता। मसीह का अनुग्रह आपके पाप से कहीं ज्यादा महान है। हालेलुया। हमें माफी मांगनी चाहिए जब हम गलती होती है और विश्वास करना चाहिए कि प्रभु मेरे, मेरे गुनाहों को क्षमा करता है। हालेलुया। यीशु के लहू से हम साफ किए गए हैं। ये हमारी पहचान है। पुराने नियम के अंदर जब कोई व्यक्ति, अ, बलिदान चढ़ाने के लिए आता था, उससे कुछ पाप हो जाता था तो वो मेमना लेकर आता था और याजक उसको बलि करता था और उस लहू को उस वेदी के ऊपर छिड़का जाता था, उस तंबू के ऊपर छिड़का जाता था जिसके अंदर परमेश्वर की उपस्थिति थी। पुराने नियम में परमेश्वर एक तंबू के अंदर प्रभु की उपस्थिति हुआ करती थी। उस मंदिर के ऊपर, उस वेदी के ऊपर उस मेमने का लहू छिड़का जाता था, उसको शुद्ध करने के लिए, उसे पवित्र करने के लिए। हालेलुया।
लेकिन अब वो लहू उस मंदिर पे नहीं छिड़का जाता, वो लहू हमारे ऊपर छिड़का गया है। क्यों? क्योंकि हालेलुया, परमेश्वर का मंदिर अब हम हैं। मसीह के लहू के छिड़के जाने के द्वारा हम शुद्ध किए गए हैं। मसीह के लहू से छिड़के जाने के द्वारा हम चुने गए हैं। त्रिएकता को हम यहाँ पर देखते हैं, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा। त्रिएकता की उपस्थिति को हम देखे देखते हैं। हमारी पहचान को बनाने के लिए, हमें चुनने के लिए, हालेलुया, परमेश्वर संपूर्ण रीति से कार्य कर रहा है। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा तीनों मिलकर हमारे ऊपर, हमारे जीवन में कार्य करते हैं। हालेलुया। आप एक साधारण, एक सिंपल व्यक्ति नहीं है। आपकी पहचान वो नहीं है जो आपको दुनिया देती है। आपकी पहचान वो है जो परमेश्वर आपको देता है। इस संसार के अंदर हमें अलग-अलग लोग पहचान देते हैं ना, जाति के आधार पर पहचान देते हैं, काम के आधार पर पहचान देते हैं, तू तो ये है, तू ये है, है ना। अलग-अलग तरीके से हम बहुत सारी बातों को सुनते हैं, गालियां भी हमें लोग देते हैं। कई बार तो ऐसा होता है कि हम जो लोग हमें कह रहे हैं ना, हम सोचते हैं कि शायद मैं ऐसा ही हूँ, और वैसे ही अपने जीवन को हम जीने लगते हैं, वैसे ही हमारी सोच हो जाती है, वैसे ही विचार हो जाते हैं, और फिर हम जीवन भर वैसी ही परिस्थिति में जीते रहते हैं, रोते रहते हैं, तड़पते रहते हैं। लेकिन आपकी पहचान वो नहीं है जो आपको जमाना देता है, जो दुनिया आपको देती है। पह-, आपकी पहचान वो नहीं है। आपकी पहचान वो है जो मसीह आपको देता है। हालेलुया। आप चुने हुए हैं, पवित्र आत्मा के द्वारा आप अलग किए हुए हैं, प्रभु यीशु मसीह के लहू से आपको शुद्ध किया गया है, पवित्र किया गया है। आपके लिए हालेलुया किसी जानवर का लहू नहीं बहा है, पवित्र परमेश्वर का जो स्वयं स्वर्ग छोड़कर इस धरती के ऊपर आया था, आपके लिए वो लहू बहा है। हालेलुया। उस लहू की कीमत के द्वारा आपको चुना गया है। उस लहू की कीमत, उस लहू के सामर्थ के द्वारा हमें शुद्ध किया गया है, हमें पवित्र किया गया है। जब शैतान मन में नकारात्मक विचारों को डालता है, उसकी नहीं सुननी है। आपकी, अ, पवित्र आत्मा जो हमें वचन के द्वारा जो सिखा रहा है, हमारा ध्यान इसकी ओर होना चाहिए, मैं कौन हूँ। Hallelujah, hallelujah. आपकी पहचान वो है जो परमेश्वर आपको देता है। इस जग संसार के अंदर आपका रुतबा आपकी पहचान नहीं है, आपका ओहदा आपकी पहचान नहीं है। आप मैनेजर हैं, आप ये हैं, आप वो हैं, ये आपकी पहचान नहीं है। आप गरीब हैं, ये आपकी पहचान नहीं है। आप कमज़ोर हैं, ये आपकी पहचान नहीं है। आप संतानहीन हैं, ये आपकी पहचान नहीं है। आपकी पहचान वो है जो यीशु मसीह परमेश्वर पिता पवित्र आत्मा हमें देता है, वो आपकी पहचान है, वो हमारी पहचान है। हालेलुया।
तो कभी भी हालातों के चंगुल में कभी भी ना आए। हालेलुया। हमारे जीवनों में ऐसी परिस्थितियां आएंगी, शायद उनसे, अ, हार कर हम किसी और दिशा में चले जाएं, लेकिन याद रखिए आपकी पहचान मसीह में चुने हुए पवित्र आत्मा के द्वारा अलग किए गए, ल-, यीशु के लहू से शुद्ध किए गए, ये आपकी पहचान है। हालेलुया। हालातों के दबाव में कभी नहीं आना है। इस संसार के अंदर जब दुख हमारी जिंदगी में आते हैं, उनके दबाव में नहीं आना है। हालेलुया। प्रभु में आप, मसीह में आपको संपूर्ण किया गया है, परिपूर्ण किया गया है। हालेलुया, हालेलुया। चौथी बात वो हमें सिखाता है, मसीह के आज्ञा पालन के लिए हमें चुना गया है। ये हमारी पहचान है। इस संसार में एक साधारण जीवन जीने के लिए हम नहीं हैं। इस संसार की रीति के अनुसार जीवन जीने के लिए हमें नहीं चुना गया। हम इस दुनिया में नहीं हैं। हमें चुना गया है मसीह का अनुसरण करने के लिए, मसीह के पीछे चलने के लिए, मसीह की आज्ञा पालन के लिए हमें चुना गया है। हालेलुया। आइए पढ़ते हैं, दो के अंदर ही पढ़ते हैं। पवित्र करने के द्वारा यीशु मसीह की आज्ञा पालन करने। हालेलुया। क्या करने? आज्ञा पालन करने के लिए हमें चुना गया है। मसीह के पीछे चलने के लिए हमें चुना गया है। ये हमारी पहचान है। हम अपनी पहचान को अलग रीति से बनाना चाहते हैं। मुझे बहुत सारा पैसा कमाना है, मुझे ये करना है, मुझे वो बनाना है, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए। हम अलग अपनी एक पहचान बनाना चाहते हैं। याद रखिए, संसार की चीज़ों के द्वारा आपकी पहचान बन ही नहीं सकती। संसार की चीज़ों के द्वारा, धन के द्वारा, पैसों के द्वारा, रुतबे के द्वारा, पहचान के द्वारा, आपके ओहदे के द्वारा आपकी पहचान बन ही नहीं सकती, क्योंकि ये सारी चीज़ें नाशवान हैं। ये एक दिन खत्म हो जाएगी, ये एक दिन नाश हो जाएंगी, नष्ट हो जाएंगी। हमारी सच्ची पहचान ये है कि हम मसीह की आज्ञा पालन के लिए चुने गए हैं। Hallelujah, hallelujah. और यही हमारा उद्देश्य होना चाहिए कि मुझे मसीह की आज्ञा पालन के अनुसार अपना जीवन जीना है। इस संसार के अनुसार नहीं, मेरे शरीर के अनुसार नहीं, मेरे मन की इच्छाओं के अनुसार नहीं, मुझे मसीह के लिए जीना है। प्रभु यीशु मसीह के लिए मुझे इस दिन, इस, इस दुनिया में जीना है। हालेलुया। हमें कोई सताए, दुख दे, परेशान करे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए।
हमें फ़र्क तब पड़ता है जब हम अपनी पहचान को नहीं जानते। हमें दुख होता है जब कोई लोग हमें कुछ बोल देते हैं, छोटी सी बात, हमारे दिल टूट जाता है, आत्मा टूट जाती है। क्यों? क्योंकि हम, हम अपनी पहचान को पहचाने ही नहीं कि हम हैं कौन। उसने मेरे को ऐसा कैसे बोल दिया, पता है मैं कौन हूँ, उसने ऐसे, उसकी हिम्मत कैसी, उसने ऐसे कैसे बोल दिया। किसी की छोटी सी बात के द्वारा हमें दुख पहुंचता है, पीड़ा पहुंचता है, क्योंकि आप अपनी पहचान को नहीं जानते। लेकिन अगर आप ये जानते हैं कि आप सच में कौन हैं, आपको लोगों की बातों से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लोगों के टोंट मारने से आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लोगों के चिढ़ाने से आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लोगों के द्वारा सताए जाने से आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हालेलुया। क्योंकि आप जान गए हैं कि आपकी पहचान क्या है। मैं चुना हुआ हूँ, मैं अलग किया हुआ हूँ, मैं शुद्ध किया गया हूँ, मसीह के पीछे चलने के लिए मैं चुना गया हूँ। हालेलुया। ये संसारिक देह बाहर से तो हम कमजोर होते जाते हैं, पौलुस कहता है, बाहरी मनुष्यत्व तो कमजोर होता जाता है, घटता जाता है, लेकिन हम भीतरी मनुष्यत्व में मजबूत होते जाते हैं, उसमें बढ़ते जाते हैं। हालेलुया। तो ये बाहरी मनुष्यत्व में अगर हमें नुकसान उठाना पड़े, इससे हमें फर्क नहीं पड़ना चाहिए। हमें ये ध्यान रखना है, ये शरीर खत्म भी हो जाए तो मेरी आंखें मेरे प्रभु के सामने खुलेंगी। हालेलुया। मेरे जीवन खत्म भी हो जाए, मेरी आंखें मेरे परमेश्वर के सामने खुलेंगी। कोई फर्क आपको पड़ना नहीं चाहिए। फर्क पड़ता है तब जब हम अपनी पहचान को जानते ही नहीं, हम हैं कौन। आप यहाँ पर ऐसे ही नहीं आए हैं। आप यहाँ पर आप सोचते हैं कि बस मुझे कुछ ज़रूरत थी, मुझे चंगाई चाहिए थी, मुझे ये चाहिए था तो मैं आ गया। नहीं, प्रभु का वचन कहता है मैंने तुम्हें चुना है, तुमने मुझे नहीं चुना। उसने हमें चुना है, उसके द्वारा हम चुने गए हैं, उसने हमें बुलाया है, वो हमें यहाँ पर खींच के लाया है। आप यहाँ पर बैठे हैं इसलिए नहीं कि आप मसीह परिवार में पैदा हुए हैं, इसलिए नहीं। बहुत सारे हैं जो आज भी अस्त व्यस्त जीवन जीते हैं, मसीह लोग भी। आप यहाँ पर इसलिए हैं क्योंकि आपको चुना गया है, आपको यहाँ पर बुलाया गया है, आप यहाँ पर इकट्ठा किए गए हैं। हालेलुया। ये आपकी पहचान है, इसलिए आप यहाँ पर पाए जाते हैं। पांचवी बात हमें सिखाता है कि हम इस संसार में परदेशी हैं, ये हमारी पहचान है। कौन है? परदेशी। इस संसार में, इस जगत में, इस दुनिया में हम अमर नहीं हैं, परमानेंट नहीं हैं, हमेशा नहीं रहने वाले यहाँ पर। हम इस संसार में परदेशी हैं, ये हमारी पहचान है। इसलिए इस पूरी किताब का जो मुख्य विषय यही है, विदेशियों के लिए, परदेशियों के लिए आशा। हालेलुया। हम इस संसार में परदेसी हैं। जहाँ हम रहते हैं वो हमारा सच्चा घर नहीं है, टेम्परेरी है, ख़त्म हो जाने वाला है। जहाँ हम रहते हैं वो हमारा सच्चा घर नहीं है। हालेलुया। हमारा सच्चा घर वो है जो मसीह ने स्वर्ग में हमारे लिए तैयार किया है। हालेलुया। वो आएगा और हमें लेके जाएगा और हम वहाँ पर रहेंगे। हालेलुया। तो इस संसार में हम परदेसी हैं, हमेशा के लिए नहीं रहने वाले। इसलिए ध्यान से देखिए हम अपनी ज़िंदगी को कैसे जीते हैं। कई बार हम ऐसे बढ़ रहे होते हैं, चल रहे होते हैं अपनी ज़िंदगी में, जैसे कि हमेशा यही रहना है, हमें इधर ही रहना है, ऐसे हम अपने जीवन को जीते हैं। ये करना है मुझे, ये हासिल करना, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए। भैया हम सत्तर या अस्सी साल रहने वाले हैं यहाँ पे, अगर प्रभु का अनुग्रह इतने समय तक रहा तो, वरना तो अभी भी नहीं पता इधर किधर ही टपक जाऊँ मैं। थोड़ा सा समय हम हमारे पास में, सत्तर या अस्सी साल, ज़्यादा से ज़्यादा अस्सी साल, उससे उसके बाद खत्म कहानी। हम परदेसी हैं। पतरस कहता है कि ये संसार तुम्हारा घर नहीं है। जो तुम मेरा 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 करते रहते हो ना, कुछ भी तेरा नहीं है, नाशवान है। सब बातों का अंत होने वाला है, सब बातों का अंत निकट है, इसलिए प्रार्थना में लगे रहो। हालेलुया। ये हमारी पहचान है प्रियो, ध्यान से देखिए, ये हमारी पहचान है। पिता परमेश्वर द्वारा हम चुने हुए हैं, पवित्र आत्मा द्वारा हम अलग किए हैं, किए गए हैं, यीशु के लहू से हम साफ किए गए हैं, मसीह की आज्ञा पालन के लिए हम चुने गए हैं और इस संसार में हम परदेसी हैं। पढ़िए पहला वचन एक का एक। यीशु मसीह के प्रेरित पतरस की ओर से तुम परदेशियों के नाम, किसके नाम? पहले ही उनको बता रहा भैया तुम्हारी पहचान क्या है, परदेशियों के नाम। वो अलग जगह पे रह रहे हैं, वो सोच रहे हैं कि, कि यार हमारा घर लूट गया, हमारा बिजनेस खत्म हो गया, सब कुछ खत्म हो गया, अब देखो हम बेगानी जमीन पर हम रहते हैं। उनको याद दिलाना चाहता है, जहां से तुम आए हो वो भी तुम्हारा नहीं है, तुम परदेशी हो। ये हमारी पहचान है, हम परदेसी हैं। हम कैसे अपने जीवन को जीते हैं इस संसार के अंदर, देखिए। हालेलुया। आइए अपनी जगह पे हम खड़े हो जाएं।